qatar जैसे देशों के साथ में सीक्रेट डील करने वाली चाइनीज कंपनियां भारत के पड़ोस में बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने की प्रक्रिया शुरू कर चुके हैं। इस भारी इन्वेस्टमेंट के साथ भारत के पड़ोस में कई बड़ी ऑयल refinery सेटअप की जाएंगी और टारगेट यही है कि भारत के ओवरऑल पेट्रोलियम एक्सपोर्ट्स को किसी तरीके से कम किया जा सके। भले ही भारत अपनी तेल ज़रूरतों का पिचासी फीसदी हिस्सा अलग अलग देशों से इंपोर्ट करके पूरा करता हो, लेकिन भारत आज दुनिया का काफ़ी बड़ा पेट्रोलियम या फिर कहें रिफाइंड पेट्रोलियम एक्सपोर्टर है। और साल 2022 के डेटा के मुताबिक भारत 40 से भी ज़्यादा देशों को पेट्रोलियम प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करता हुआ पाया गया है। और सिंपल सी बात है कि जब भारत इतनी बड़ी मात्रा में पेट्रोलियम एक्सपोर्ट कर रहा है तो सीधा सा मतलब यही है कि भारत काफी बड़ा रिवेन्यू भी इससे जनरेट कर रहा है। और अब चाइना भी ये बात पूरी तरीके से समझ चुका है, जहां पर अब चाइना हमारे पड़ोसी देशों के अंदर अपनी बड़ी refinery सेटअप करने की प्रक्रिया शुरू कर रहा है। पूरी डेवलपमेंट क्या है इस वीडियो में समझते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक Sinopec ने रिसेंटली Sri Lanka के साथ में करीब 4.5 बिलियन यूएस डॉलर के refinery प्रपोजल के साथ बातचीत शुरू की है और Sri Lanka की तरफ से इसको ग्रीन सिग्नल भी दिया जा चुका है। जहां पर Sinopec वही कंपनी है जिसने रिसेंटली qatar के साथ में अगले 27 सालों के लिए नेचुरल गैस को लेकर के डील साइन की है। अब इससे भारत को क्या दिक्कतें हो सकती हैं ये आपको बताते हैं। देखिए, रिसेंटली भारत ने बांग्लादेश को एक high speed diesel pipeline connectivity Bangladesh को बना करके दी है, जिससे भारत इजिली बांग्लादेश में डीजल एक्सपोर्ट कर पा रहा है। जहां पर भारत एक तरीके से बांग्लादेश की मदद कर रहा है और इससे भारत को भी फायदे हो रहे हैं। जहां पर भारत अपना डीजल बेच करके पैसे कमा रहा है। इसके अलावा अगर बांग्लादेश खुद की बड़ी refinery सेटअप करता है तो इससे भारत को सिर्फ घाटा ही नहीं होगा, बल्कि बांग्लादेश क्रूड ऑयल इंपोर्ट करके भारी मात्रा में पेट्रोलियम एक्सपोर्ट करना शुरू कर देगा। और तीसरा बड़ा फायदा यह है कि भारत जब डायरेक्टली बांग्लादेश को डीजल एक्सपोर्ट कर रहा है इससे और इसकी वजह से कहीं ना कहीं refinery में आने वाली चाइनीज इन्वेस्टमेंट बांग्लादेश के अंदर रुकती हुई नजर आई है। और कुछ समय पहले ही भारत सरकार और Sri Lanka सरकार के बीच में कुछ बातचीत शुरू हुई थी, जहां पर भारत एक काफी बड़ी लैंड कनेक्टिविटी बनाने वाला था Sri Lanka के साथ। इसके अलावा एक डीजल और पेट्रोलियम पाइपलाइन भी सेटअप की जानी थी, जिससे फ्रेश वाटर से लेकर के डीजल और पेट्रोल भी डायरेक्टली Sri Lanka के अंदर एक्सपोर्ट किया जा सके, क्योंकि Sri Lanka के पास भी कुछ खास मात्रा में रिफाइनरीज नहीं है। और ओवरऑल देखा जाए तो 1969 में Sri Lanka के अंदर ईरान की तरफ से सिर्फ एक refinery सेटअप की गई थी, जो कि Sri Lanka की इस समय सबसे बड़ी refinery है, जो कि सपुगंता में स्थित है। और यह एक दिन में करीब अड़तीस हजार बैरल तेल को रिफाइन करती है। और इस refinery के अंदर भी डायरेक्टली मिडिल ईस्ट से क्रूड ऑयल आता है, रिफाइन होकर के Sri Lanka में सप्लाई किया जाता है। इसके अलावा Sri Lanka यहाँ से पेट्रोलियम प्रोडक्ट का कार्गोज में भी इस्तेमाल कर रहा है। और चाइना की प्लानिंग यही है कि इस बड़ी refinery को Sri Lanka के अंदर सेटअप किया जाए, मिडिल ईस्ट से क्रूड ऑयल मंगा करके Sri Lanka में रिफाइन किया जाए और उस एरिया से गुजरने वाले जितने भी कार्गोज हैं वहां पर उनकी रिफिलिंग की जाए और भारी मात्रा में रिवेन्यू जनरेट किया जाए। इससे ओवरऑल देखा जाए तो सीधे चाइना को फायदा होने वाला है। भले ही कहने को Sri Lanka को इसके बदले कुछ टैक्सेस मिलेंगे, लेकिन जिस तरीके से Sri Lanka के ऊपर चाइना ने कई सारे लोन्स डाल रखे हैं, इससे Sri Lanka को शायद कुछ खास फायदे ना हो। लेकिन अब समय आ चुका है कि भारत को भी अपनी प्रेजेंस यहाँ पर बढ़ानी चाहिए और जल्द से जल्द भारत और Sri Lanka के बीच में जिस पाइपलाइन के प्रोजेक्ट की शुरुआत की जानी थी अब उसे शुरू किया जाना चाहिए। आपके हिसाब से इस प्रोजेक्ट की शुरुआत होनी चाहिए या फिर नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।